मेरा नाम विशेक पांडे है, मेरी उम्र 27 साल है और मैं मध्ध प्रिदेश से आया हूँ और ये हमारे गिल्टी हो गई थी, तो इन दौर मैंने दिखाया, रायपूर मैंने दिखाया, तो उन्होंने मेरे को ट्यूब दिया था, इसका मतलब ठीक होने के लिए, और उन्होंने मैंने बोला कि छिन नहीं में मैं गया है, तो बोले कि ठीक हो जाएगा ये सिकाई करने से प्रोपर तरीके से अगर आप सब्सक्राइब को बड़ा प्रोब्लम नहीं है, फिर उससे भी ठीक नहीं हुआ, तो फिर मैंने एक बार सर्च किया कि दिल्ली में नाम देखा डॉक् सब्सक्राइब कर देखा डॉक्टर में तो मैंने वही हां दिखाने आया, मैं सोचा ये कि देशी इलाज टीमें से ठीक हो जाए तो फिर सजरी करान ना पड़े कि आख कम अमलत है तो सर ने बोला कि ज्यादा बड़ा हो गया इसलिए निकलवाद हो हाइम डॉक्टर कंदेश्यं आया इनको पर सिर्फ मन्यशन तो यह इनकी जो कंडिशन है यह सिक्स मन्त से कर रही है और इवन पिर नॉरम ट्रीटमेंट सिर्फ में और इंका यह रिजॉल्व नहीं वा तो टुड़े वी आग इन शिर्फ अनिस्ट मिंट ऐन रा गड़ेशन नहीं अगो यह इसमें यह चीज़ रबंग बार्वर करने से भी… इंकरीज होता है… यह मास्स को रीदूस करने के लिए अगर, नौमल ट्रीपमेंट और गटने के लिए उलाग समय बड़ी मास्स खृते हैं। नहीं, कि पूदता थैं लो प्लबार जाते हैं। तो आज हम इनका surgery करेंगे और biopsy भी send करेंगे for the further evaluation. करेंगे तो नहीं है ना तुसरे खुलो तुसरे खुलो के सी यू ए आर एफ एट आर करेंगे आर ना दूसरे खुलो करेंगे दुछे अर आर चुछां करेंगें। एप यहने खुति करने अर तो आज भी शायतने था नहीं है? मेरा नाम भी सेख पांडे है मैं इंदौर से रहने वाला हूं और मैं स्टेक्चर इंजिनियर हूं और मेरी आंख में यहां पर कैली जुवान हो गया था जिसको हम लोग नॉर्मल भासा में अपने इधर गिल्टी बोलते हैं तो यह मैंने बहुत सारे डॉक्टरों को दिखाय करना है तो फिर मैं यहां पर आया तो यहां पर मैडम ने मतलब डॉक्टर गुंजन मैं ने पहले चेक किया देखा और उसके बाद डॉक्टर राहिल सर ने देखा राहिल सर मतलब बोले कि कोई प्रॉबलम नहीं है नॉर्मली चीज है यह अपने आप इसको रिमूब कर दि लिए उसको रिपोर्ट को भेजा बायोक्सी में पूरा नॉर्मल था उसमें कुछ ऐसा नहीं था कि मतलब कैंसर वगएरा कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी तो मैडम ने इसका पहले रिमूब किया उसके बाद नेश्टेडे इसका भी रिमूब कर दिया और कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें आक में मतलब एक्दम नॉर्माल हो गई है थोड़ा थोड़ा सा अभी हल्का सूजन है बागी कोई प्रॉब्लम नहीं लगते हैं लोगों को की हो जाते हैं तो घर में ऐसी इलाज हो जाते हैं लेकिन यह कहना चाहेंगे कि मतलब की डॉक्टर के पास जाके स करना चालू कर देते हैं तो इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है मतलब पलक भी बढ़ सकती है और घर में नॉर्मली पस निकालने कोशिश करते हैं जिससे आख में बहुत सारी चीजे प्रॉब्लम हो और आईलीट फटने का भी डर रहता है तो इसलिए घर पे इसका मतलब निकालने की या फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है जब जादा हो जाता है तो फिर लोग डॉक्टर को ढूरते हैं नॉर्मली तरीके से यह ठीक हो जाता है ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है आज मैं घर जा रहा हूं और मेरे को बहुत अच्छा लगा सर से मिलके और उन्होंने सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और कोई दिक्कत भी नहीं हुई एक दिन का काम था